नमस्कार। आज आपको महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय द्वारा जारी किया गया B.Ed का जो प्रथम वर्ष के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए क्या परीक्षा प्रारूप रहेगा, क्या पेपर का pattern रहेगा, उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। BED FIRST YEAR का दो, इसी सेशन का 2018-19 जो अभी सेशन चल रहा है, इसका परीक्षा प्रारूप कैसे रहेगा देखिए। टोटल जो टाइमिंग रहेगी आपकी वो तीन घंटे की होगी, ये पहले भी था। और मार्किंग जो है वो अस्सी नंबरों में से होगी, जो ये पहले भी थी। यहाँ पे बदल दी गई है तो इकाइयाँ, पहले पाँच इकाई के अंदर आता था, अभी तीन इकाई के अंदर ही pattern होगा। तो इस चीज़ में विद्यार्थियों को नुकसान भी हुआ है और फ़ायदा भी हुआ है। जो विद्यार्थी गहराई से पढ़ते हैं, गहराई से अध्ययन करते हैं, उन लोगों को इस चीज़ का फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि वो उत्तर क्लियर देंगे और क्लियर उत्तर में से पूरे में से पूरे अंक आएंगे। और जो विद्यार्थी एक निबंध के रूप में चलो कि अपने को पेपर भर सॉरी कॉपी भरनी है, भर देंगे, कुछ भी लिख देंगे, डाल देंगे, उत्तर मिल जाएगा, ठीक है, नहीं मिलेगा ठीक है, नंबर आएंगे ठीक है, इस सोच से करते थे। तो अभी क्या करना है कि आप यदि गहराई से अध्ययन कर रहे हो तो इसमें आपके अच्छे नंबर आएंगे, क्योंकि उसमें अभी इस साल छोटे क्वेश्चनों को शामिल कर दिया गया है। जो दस प्रश्न रहेंगे और दस के अंदर बीस नंबरों का होगा मूल्यांकन, यानी बीस नंबर आपके तभी आएंगे जब आप सटीक उत्तर दोगे या सही सही उत्तर दोगे, नहीं तो एक एक नंबर भी होगा तो दस नंबर तो गए। तो इस बार पूरी गहराई से अध्ययन करना है और इसकी जो शब्द सीमा रहेगी प्रश्नों की वो पचास शब्दों की रहेगी। तो टोटल बीस नंबर का हो गया। और यहाँ पे ध्यान ये रखना है आपको, एक दूसरे प्रश्नों को स्टा करके नहीं लिखना है। प्रत्येक क्वेश्चन जैसे ही चेंज होता है तो उसमें दो लाइन छोड़ दो बीच में कॉपी की। लास्ट में भी ये नहीं कि कुछ बच्चों की ये आदत होती है कि लास्ट में चार पांच लाइन हर क्वेश्चन प्रत्येक पेज के अंदर ही छोड़ देते हैं वेस्ट में, तो उसमें कॉपी का सदुपयोग नहीं करते हो आप। कॉपी का पूरा का पूरा सदुपयोग करने है। और कुछ बच्चों की ये भी खासियत होती है कि शुरुआत के अंदर हाशिए के अंदर तीन चार सेंटीमीटर लाइन छोड़ देते हैं, फिर आगे तीन चार सेंटीमीटर छोड़ देते हैं, आगे पीछे दोनों तरफ छोड़ देते हैं पेपर की, जो उत्तर पुस्तिका आपको दी जाती है उसकी, तो उसमें बीच बीच के में काम में लेते हो पेपर। तो इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान रखें कि ज़्यादा कॉपी भरने से नंबर नहीं आएंगे, जो उत्तर सही सही दोगे तो ही आपके नंबर आएंगे। तो ये आप पूरा ध्यान रखें कि हमें सही प्रकार से सटीक उत्तर देना है और पूरी उत्तर पुस्तिका का सदुपयोग करना है, अच्छी राइटिंग लिखनी है और आ, जो व्यवस्थित रूप दिया गया है पहले जैसे सेक्शन वाइज, तो उसी सेक्शन वाइज आपको उत्तर लिखने हैं। ये नहीं कि पहले कौन सा ही कर दिया, फिर दूसरे सेक्शन का कर दिया, फिर तीसरे का कर दिया, यानी एक सेक्शन कौन सा ही उठा लेना आप, क्रम से करना है सारा का सारा, जिससे कि अगला जो आपका मूल्यांकन करेगा तो उसका जो माइंड है वो बिल्कुल आपकी कॉपी के ऊपर रहेगा और आपको अच्छे नंबर देगा। नहीं तो क्या है कि कुछ लोग खिचड़ी बना देते हैं कि जैसे एक क्वेश्चन किसी का कर दिया, दूसरा किसी का उसमें डाल दिया, तीसरा किसी का डाल दिया, कभी दसवां कर रहे हो, कभी आठवां कर रहे हो। कुछ लोग ज़्यादा नंबर लेने के चक्कर में और एक क्वेश्चन को दो बार कर देते हैं, कुछ लोग उत्तर को प्रश्न बना देते हैं, प्रश्न को उत्तर बना देते हैं। तो ये जो तरीका है वो गलत है। तो ये इस प्रकार से करोगे तो नंबर नहीं आएंगे। उसके बाद में सेक्शन दो जो सेक्शन बी रहेगा आपका, उसमें छः क्वेश्चन आएंगे जिसमें से आपको पाँच करने हैं और एक जो प्रश्न रहेगा वो छः नंबर का रहेगा। टोटल हो गए तीस और इसकी जो सब सीमा है वो दो सौ शब्दों की रहेगी। प्रश्न नंबर तीसरा जो सेक्शन तीसरा रहेगा उसमें तीन क्वेश्चन आएंगे और पाँच में से आएंगे, यानी पाँच में से तीन करने हैं आपको, एक का दस नंबर रहेगा, टोटल हो गए तीस, सब सीमा हो गई इसकी पाँच सौ, यानी चार पाँच पेज मान के चलो। दस सब सीमा की एक लाइन लगभग के लगभग मानी जाती है, या पाँच सौ शब्दों के अंदर ये मान के चलो आपके चार या पाँच पाँच पेज के अंदर आपको उत्तर देना है, तो ये दस दस नंबर के रहेंगे। तो टोटल इस प्रकार से हो गया अपना <clears throat> अस्सी नंबर, तीस, तीस साठ और बीस अस्सी, यानी तीन इकाइयों के अंदर पेपर आएगा। और यदि आप पेपर देने के लिए जा रहे हो, मोटरसाइकिल का उपयोग कर रहे हो, तो हेलमेट अपने साथ लेकर जाएं, क्योंकि सुरक्षा आपके अपने हाथ में है, अपनी सुरक्षा अपने स्वयं के हाथ में होती है। और हेलमेट के बिना मोटरसाइकिल का उपयोग आप नहीं करें। और ज़्यादातर देखने को मिला है कि बच्चे चार चार पाँच पाँच एक मोटरसाइकिल पे चलते हैं।